प्रिये मित्रों मैं आपका दोस गनेश अववाड आप सभी मित्रों का आपके अपने यूटूब चानल उम्तेक की दुनिया में हृदे से हारदिक स्वागत करता हो मित्रों अगर आप हमारी चानल पर नए है तो ख्रिपया वीडियो को बीना स्कीप की अन्ततक अवश्य देखे और साधी साथ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करनीजे और बेल आइकन को भिदाबाईए आके हमारे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिपिकेशन सबसे फले आप तक पोचे मित्रों आज हम मर्शी पतन जली रिशी द्वारा वर्नित अष्टांग योग पर विशे चर्चा करने वाले है अष्टांग योग के जो आठ आयाम है यम, नियम, आसन, प्रानायम, प्रत्यहार, ध्यान, धारना तता समाधि इन सबी अंगों के मत्व को हम जानने का प्रयास करेंगे तता आने वाले समाई में हम प्रत्य अंग पर अलग-अलग विडियो बना कर विस्तार से चर्चा करेंगे तो आईए मित्रों इस मत्व पुर्ण विडियो की शुरुवात करते हैं लगभग बाईस सो साल पहले महर्शी पतंजली ने योग को लिखित रूप में संग्रहित किया और योग सूत्र की रचना की योग सूत्र की रचना के कारण महर्शी पतंजली को योग का पिता कहा जाता है महर्शी पतंजली के योग को ही अश्टांग योग या राजियोग कहा जाता है योग के आठंगों में ही सभी तरह के योग का समावेश हो जाता है भगवान बुद्ध का आश्टांगिक मार्ग भी योग के उन्ही आठंगों का ही हिस्सा है महर्शी पतंजली ने योग को चितकी वृतियों के निरोत के रूप में परिभाशित किया है उन्होंने योगसूत्र नाम से योगसूत्रों का एक संकलन किया जिसमें उन्होंने पूर्ण कल्यान तथा शारीरिक मानसिक और आत्मिक शुद्धी के लिए अश्टांग योग आठंगों वाले योग का एक मार्ग विस्तार से बताया है अश्टांग योग को आठ अलग अलग चरणों वाला मार्ग नहीं समझना चाहिए यह आठ आयामों वाला मार्ग है जिसमें आठों आयामों का अभ्यास एक साथ किया जाता है योग के ये आठंग है एक यम, दो नियम, तीन आसन, चार प्रानायाम, पांच प्रत्याहार, छ धारणा, साथ ध्यान, तथा आठ समाधी है अश्टांग योग महर्शी पतंजली के अनुसार चितवरिती के निरोत का नाम योग है इसकी स्थिती और सिध्धी के लिए कुछ उपाय आवश्यक होते हैं जिनहें अंग कहते हैं और जो संख्या में आठ माने जाते हैं अश्टांग योग के अंतरगत प्रथम पाचंग यम, नियम, आसन, प्रानायाम तथा प्रत्याहार बहिरंग और शेष तीन अंग धारणा ध्यान, समाधी, अंतरंग नाम से प्रसिध हैं बहिरंग साधना यथार्थ रूप से अनुष्टित होने पर ही साधक को अंतरंग साधना का अधिकार प्राप्त होता है यम और नियम वस्तुताशील और तपस्या के द्योतक हैं यम का अर्थ है सयम जो पाँच प्रकार का माना जाता है जैसे एक अहिंसा दो सत्य, तीन अस्तेय, अर्थाक चोरी न करना, चार ब्रहमचर्य और पाँच अपरिग्रा है इसी तरह नियम के भी पाँच प्रकार होते हैं जैसे एक श्रौच दो संतोश, तीन तप, चार स्वाध्याय, मोख शास्त्र का अनुशलीन या प्रणव का जब तथा पाँच इश्वर प्रनिधान, इश्वर में भक्तिपूर्वक सब कर्मों का समर्पन करना आसन का मतलब है स्थिर और सुख देने वाले बैठने के प्रकार जो देस्थिर्ता की साधना है आसन जब होने पर श्वास प्रश्वास की गती के विछेद का नाम प्रानायाम है बाहरी वायू का लेना श्वास और भीतरी वायू का बाहर निकालना प्रश्वास कहलाता है प्रानायाम प्रांस्थेर्य की साधना है इसके अभ्यास से प्रान में स्थिर्ता आती है और साधक अपने मन की स्थिर्ता के लिए अग्रसर होता है अंतिम तीनों अंग मन स्थाइर्य का साधना है प्रान स्थाइर्यार और मन स्थाइर्य की मध्यवर्ती साधना का नाम प्रत्याहार है प्रानायाम द्वारा प्रान के अपेक्षाकृत शांत होने पर मन का बहिर्मुख भावस्वभावत कम हो जाता है फल यह होता है कि इंद्रियां अपने बाहरी विशेयों से हटकर अंतर्मुखी हो जाती है, इसी का नाम प्रत्यहार है अब मन की बहर्मुखी गती निरुद्ध हो जाती है और अंतर्मुख होकर स्थिर होने का प्रयास करती है इसी प्रक्रिया की आरंबिक दशा का नाम धारणा है शरीर के किसी अंग पर जैसे हृदय में या नाक के अग्रभाग पर अत्वा बहपदार्थ पर जैसे इश्ट देवता की मूर्ती आदी पर चित को लगाना धारणा कहलाता है ध्यान इसके आगे की दशा है जब उस देशविशेश में धिय वस्तु का ज्यान एकाकार रूप से प्रवाहित होता है तब उसे ध्यान कहते हैं धारणा और ध्यान दोनों दशाओं में वृत्ति प्रवाह विद्यमान रहता है परंतु अंतर यह है कि धारणा में एक वृत् परंतु ध्यान में सद्रिश्वृती का ही प्रवाह रहता है, विस्द्रिश्का नहीं, ध्यान की परिपक्वावस्था का नाम ही समाधी है, चित आलंबन के आकार में प्रतिभासित होता है, अपना स्वरूप हो जाता है और एक मात्र आलंबन ही प्रकाशित होता है, यही समा रक्षय है